Hi everyone, welcome to Scientia Brainery. आज के वीडियो हम डिस्कस करेंगे कि डिफरेंट कलर की कॉलीफ्लावर कौन सी है और उनके पीछे कौन से जीन रिस्पॉन्सिबल हैं। ये टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं एग्रीकल्चर या Horticulture, स्पेशली आईसीआर का जो नेट का एग्जाम है in the field of vegetable science, ICAR SRF का एग्जाम है in the field of horticulture vegetable science, या जो आपके IBPS एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर का एग्जाम है या दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है एग्रीकल्चर या Horticulture से रिलेटेड। तो इस वीडियो में हम जान देंगे कि कौन से कलर की कॉलीफ्लावर होती है हमारे पास और उनको कौन से जीन कंट्रोल करते हैं उस कलर को, क्योंकि हम सभी व्हाइट कलर की कॉलीफ्लावर के बारे में जानते हैं, बट आज हम बात करेंगे कि कैसे स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन से डिफरेंट कलर की कॉलीफ्लावर इवॉल्व हुई है और उसके पीछे कौन से जीन्स हैं। तो इन ब्रीफ हम डिस्कस करेंगे। तो हम जानते हैं कि ब्रासिका ओलिरेशिया, जिसको कि कॉलीफ्लावर हम कहते हैं, कॉलीफ्लावर वेजिटेबल जो भी है हमारी कॉल वेजिटेबल्स जो है वो सभी बिलोंग करती हैं ब्रासिका ओलेरेशिया को। ब्रासिका जीनस है, ओलेरेशिया स्पीसीज है। तो आप देख सकते हैं कि सभी कॉल क्रॉप्स जो है हमारी, हम कह सकते हैं कि common ancestor wild ancestor plant से इवॉल्व हुई हैं। तो डिफरेंट टाइप्स के हमारे मॉर्फोटाइप्स इवॉल्व हुए हैं, चाहे वो आपका ब्रोकली है, कॉलीफ्लावर है, नॉलखोल है, आप केल है, कैबेज है या ब्रुसेल्स स्प्राउट। तो है तो सभी ब्रासिका ओलेरेशिया, बट क्या है कि डिफरेंट मॉर्फोटाइप्स हैं। जैसे कि ब्रोकली जो है आपका ब्रासिका ओलेरेशिया वार इटालिका है, कॉलीफ्लावर की बात करें तो वार बोट्राइटिस है, गोंजिलोडस है आपका नॉलखोल, केल जो है वार एसेफेला है, कैबेज कैपिटाटा है, राइट। उसी तरह ब्रुसेल्स स्प्राउट जेमिफेरा है, राइट। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि एक सिंगल कॉमन एंसेस्ट्रल प्लांट से डिफरेंट मॉर्फोटाइप्स इवॉल्व हुए हैं, ठीक है। तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे इंडिया में मेनली ग्रो की जाता है, एक तो कॉलीफ्लावर है, दूसरा कैबेज है, राइट। तो आज की वीडियो में बात करें कॉलीफ्लावर, जिसमें हम सभी जानते हैं कि व्हाइट कलर की कॉलीफ्लावर होती है, बट इसमें हमारे पास डिफरेंट कलर भी हैं। ग्रीन कलर का कॉलीफ्लावर है, Purple कलर का है, हमारे पास ये Orange कलर का कॉलीफ्लावर है। तो उसके पीछे कौन से जीन रिस्पॉन्सिबल है, और ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Orange कॉलीफ्लावर की, जो कि बीटा कैरोटीन रिच कॉलीफ्लावर है। तो Orange कॉलीफ्लावर, जैसे कि मैंने कहा कि Orange, Purple और ग्रीन कलर, ये तीनों जो कलर हैं कॉलीफ्लावर में एक्चुअली स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन का रिजल्ट है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Orange कॉलीफ्लावर की, तो जो कि बीटा कैरोटीन रिच है, तो एक spontaneous OR gene which confers beta carotene accumulation in the cauliflower curd. तो Orange कॉलीफ्लावर किसकी वजह से है? OR जीन की वजह से है, जो कि एक स्पॉन्टेनियस जीन म्यूटेशन है, जो कि व्हाइट कलर की कॉलीफ्लावर में एक स्पॉन्टेनियस जीन म्यूटेशन हुआ, जिसकी वजह से आपका Orange कर्ड का कॉलीफ्लावर डेवलप हुआ, इवॉल्व हुआ। तो इसके पीछे कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल है? OR जीन। तो ये भी ध्यान रखना कि OR जीन जो है एक सिंगल सेमी डोमिनेंट जीन है। कैसा है? सिंगल सेमी डोमिनेंट जीन है, राइट।
तो आप देख सकते हैं कि जो Orange कलर की कॉलीफ्लावर और ये स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन है, ये फाइंड आउट की गई थी आपकी white colour crop of cauliflower, कौन सा कल्टीवार में, एक्स्ट्रा अर्ली स्नोबॉल में, राइट। इसमें आप देख सकते हैं कि जो Orange CAULIFLOWER का जो सोर्स है, ठीक है, कौन सी एसेशन है, वन टू टू सेवन, तो इससे ओ आर जीन का स्टॉक लिया गया और इसको इंटोग्रेस किया गया हमारे इंडियन कल्टीवार में पूसा शरद में। ये जो काम है आपका आई आर आई न्यू दिल्ली में किया गया और हम कह सकते हैं कि एक तरह से ओ आर जीन जो है उसको इंटरग्रेस किया गया इंडियन कॉलीफ्लावर में, राइट। तो इंडियन कॉलीफ्लावर में जब पूसा शरद में ओ आर जीन को इंटोग्रेस किया गया तो आपका कौन सा वैरायटी आया, पूसा बीटा केसरी, राइट। पूसा शरद में हमने इंटोग्रेस किया कौन सी लाइन से, वन टू टू सेवन से, जिसमें कि ओ आर जीन था। किसमें इंटोग्रेस किया, व्हाइट कर्ड की जो हमारी कॉलीफ्लावर थी पूसा शरद, तो आपकी कौन सी वैरायटी डेवलप हुई, पूसा बीटा केसरी, राइट। आप सभी ने भी सुना होगा पूसा बीटा केसरी के बारे में, जो कि फर्स्ट बायोफोर्टिफाइड वैरायटी है कॉलीफ्लावर की इंडिया में, राइट। तो पूसा बीटा केसरी की अगर हम बात कर लें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके बारे में, तो this is the first ever indigenously bred biofortified beta carotene rich cauliflower. तो ये फर्स्ट बायोफोर्टिफाइड वैरायटी है कॉलीफ्लावर की जो कि इंडिया में डेवलप की गई है पब्लिक सेक्टर के द्वारा। इसमें आप देख सकते हैं कि eight hundred to one thousand microgram पर हंड्रेड ग्राम ऑफ आपका बीटा कैरोटीन है, राइट। तो एक तरह से Orange कर्ड की कॉलीफ्लावर है, राइट, जिसमें कि हम कह सकते हैं सेमी ब्लांचिंग हैबिट भी है इस वैरायटी में, और इसका जो सूटेबल टाइम ऑफ सोइंग है सितंबर टू जनवरी इसका ग्रोइंग पीरियड है। और इसकी मार्केटेबल कर्ड वेट की बात करें तो लगभग वन पॉइंट टू के जी का कर्ड वेट है इसका मार्केटेबल कर्ड की अगर हम बात करते हैं। और यील्ड की बात करें तो लगभग forty to forty six ton per hectare हमें यील्ड मिलेगा इसका। तो first biofortified variety orange colour cauliflower का पूसा बीटा केसरी, राइट। तो कौन सा जीन रिस्पॉन्सिबल था और Orange कलर के लिए, O R gene, single semi dominant gene था, राइट, और स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन का रिजल्ट था। नेक्स्ट, इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे कि मान लो फिनोटिपिक चेंजेस कैसे आते हैं इस ओ आर जीन के। इसमें एक है आपका जैसे कि व्हाइट कलर का कॉलीफ्लावर है, इसको हम मान लेते हैं वाइल्ड टाइप, और एक हो गया आपका जो वन टू टू सेवन जो मेन ओ आर जीन का सोर्स था, ठीक है। तो जब इसको और इसको क्रॉस किया तो जो हमारा एफ वन आया तो वो इस तरह का आया। तो हम कह सकते हैं कि तो व्हाइट कलर का जो वाइल्ड टाइप था उसमें तो नॉर्मल कलर था कॉलीफ्लावर का और व्हाइट कलर का, और जो सोर्स है जिसमें कि इंटेंस Orange कलर है वन टू टू सेवन, बट इसमें क्या था कि इसमें कर्ड साइज स्मॉल था बट Orange कलर इंटेंस था। और जब इसको और इसको क्रॉस किया तो एफ वन जो आया उसमें कर्ड साइज तो लार्ज है, कर्ड साइज में कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है, बट आप देख सकते हैं कि जो कलर है वो लेस इंटेंस है, लेस इंटेंस Orange कलर है। जो सोर्स में एकदम इंटेंस Orange कलर है और एफ वन में लेस इंटेंस है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि आपका ओ आर जीन जो है होमोजाइगस कंडीशन में है, राइट। यहाँ पे जो आपका सोर्स है वन टू टू सेवन में तो इंटेंस Orange कलर दे रहा है, और यहाँ पे आपका हिट्रोजाइगस कंडीशन में है एफ वन में ओ आर जीन, इसलिए लेस इंटेंस कलर दे रहा है, राइट। तो ये जो है फिनोटिपिक चेंजेस हैं जो कि एसोसिएटेड है ओ आर जीन के साथ।
नेक्स्ट है Purple कॉलीफ्लावर की हम बात करते हैं। अब जैसे ओआर कॉलीफ्लावर है जो कि स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन का रिजल्ट थी, उसी तरह Purple कॉलीफ्लावर भी कैसे डेवलप हुई, एक स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन के द्वारा। स्पॉन्टेनियस म्यूटेंट है, ठीक है, कौन सा जीन है, पीआर जीन। ये भी सिंगल सेमी डोमिनेंट जीन है। Okay, this is also single semi dominant gene, PR gene. तो Purple जीन म्यूटेशन जो कि कन्फर करती है क्या, abnormal pattern of anthocyanin accumulation producing purple colour in the curds and a few other tissues. Actually जो पीआर जीन है आप देखेंगे सीडलिंग स्टेज से ही इसमें क्या होता है कि जैसे कि जो यंग सीडलिंग होगी तो वहां पे भी आपका Purple कलर का आपका देखने को टिंज देखने को मिलेगा। उसके बाद जो अगर हम कलर इसका देखें कर्ड का, तो कर्ड भी इसका एकदम इंटेंस Purple कलर का हमें कर्ड देखने को मिलता है, राइट। तो Purple कॉलीफ्लावर जो है वो मेनली ओरिजिनेट हुई थी यूरोप में। और Purple कॉलीफ्लावर की अगर हम वैरायटीज की बात करें तो कौन कौन सी अवेलेबल है मार्केट में, तो ग्रेफिटी है, Purple केप है, वायलेट क्वीन है, वायलेटा इटालिया है एंड रोजालिंड है। तो ये जो है Purple कलर की वैरायटीज है Purple कॉलीफ्लावर, राइट। तो Purple कॉलीफ्लावर जो है वो किसका रिजल्ट है, स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन है। तो कौन सा जीन म्यूटेशन है, पीआर जीन म्यूटेशन है, जो कि Purple कॉलीफ्लावर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ये भी सिंगल सेमी डोमिनेंट जीन है, राइट। और इसको भी अभी काम चल रहा है हमारे आईआरआई इंस्टीट्यूट्स में इसको इंटोग्रेस करने के लिए। और कुछ तो Purple कलर की वैरायटीज भी डेवलप की गई, जैसे Purple कॉलीफ्लावर वन है जो कि Purple कलर की कॉलीफ्लावर डेवलप की गई है आईआरआई के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा ग्रीन कलर की कॉलीफ्लावर। तो Green Curd Cauliflower भी है हमारे पास। तो ये जो ग्रीन कलर की कॉलीफ्लावर है, it results from ectopic development of chloroplast in the normal white curd. Actually क्या होता है कि जो आपका नॉर्मल व्हाइट कर्ड की कॉलीफ्लावर है उसमें क्लोरोप्लास्ट डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से आपका कर्ड जो वो ग्रीन कलर का हो जाता है। तो क्लोरोप्लास्ट डेवलपमेंट हो जाती है, ठीक है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो क्लोरोप्लास्ट डेवलपमेंट है किस वजह से है कि genetic model indicates that an incompletely dominant gene is responsible for the greenness. तो जैसे कि ओआर जीन था, पीआर जीन था, दोनों इनकम्प्लीटली डोमिनेंट थे, मतलब सिंगल सेमी डोमिनेंट जीन है। उसी तरह ग्रीन में भी ऐसे बोला गया कि इनकम्प्लीटली डोमिनेंट जीन है जो कि ग्रीन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है कॉलीफ्लावर के कर्ड में, राइट। तो जो ग्रीन कलर की कॉलीफ्लावर है उसमें भी इनकम्प्लीटली डोमिनेंट जीन है। पर इसके जब इसको इन्वेस्टिगेट किया गया तो फर्दर फाइंड आउट किए गए दो मेजर क्यूटीएल जो कि इसके ग्रीन कर्ड के कॉलीफ्लावर के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। वो कौन कौन से थे? तो होल जीनोम सीक्वेंसिंग और एसएनपी एनालिसिस की टेक्निक को यूज करके और एफ टू मैपिंग पॉपुलेशन को यूज किया गया, तो दो मेजर क्यूटीएल डिटेक्ट किए गए ग्रीन कलर की कॉलीफ्लावर में। कौन कौन से? एक तो था जी आर फाइव पॉइंट वन जो कि क्रोमोसोम फाइव के ऊपर था, और एक था जी आर सेवन पॉइंट वन जो कि क्रोमोसोम सेवन के ऊपर था। तो ये दो क्यूटीएल डिटेक्ट किए गए ग्रीन कर्ड के कॉलीफ्लावर में। अब इसमें जो मेजर क्यूटीएल है वो कौन सा है? तो जो मेजर क्यूटीएल था that is your G R five point one, ठीक है, that is the major locus for the cauliflower green curd colour, right. तो मेजर क्यूटीएल है जी आर फाइव पॉइंट वन जो कि क्रोमोसोम फाइव के ऊपर लोकेटेड है और रिस्पॉन्सिबल है ग्रीन कर्ड कलर के लिए कॉलीफ्लावर में, राइट। तो इस तरह से हमारी ये ग्रीन, Purple और Orange कलर की कॉलीफ्लावर है।
Semi dominant gene and completely dominant genes है, ओ आर जीन है, पी आर जीन है एंड जी आर जीन है। जी आर में भी मेनली मेजर क्यूटिल है, जी आर 5.1 क्रोमोसोम 5 के ऊपर है। तो इसका बेनिफिट यही है कि जो हमारी डिफरेंट कलर की कॉलीफ्लावर्स हैं, एंथोसाइनिन रिच हैं, बीटा कैरोटीन रिच हैं, क्लोरोफिल रिच हैं, राइट। तो एक तरह से ये एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करते हैं। तो एक तरह से विजुअल अपील तो बढ़ रहा है इसका। विजुअल अपील के लिए भी हम देखें तो अट्रैक्टिव दिखती हैं, मतलब विजुअल अपील इसका अच्छा है। तो विजुअल अपील अच्छे होने के साथ साथ ये ह्यूमन हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं, एंथोसाइनिन है, बीटा कैरोटीन है, एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट है इन ColorfulCauliflowers के, राइट। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये डिफरेंट कलर की कॉलीफ्लावर जो है they are very useful for the human health के लिए और विजुअल अपील भी इनका वेरी नाइस है, राइट। तो this is all about today's topic. I hope कि आपको कुछ ना कुछ इसका अंडरस्टैंडिंग हुआ होगा, बेसिक अंडरस्टैंडिंग इन ब्रीफ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो काइंडली शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। Stay tuned with Scientia Brainery. जय हिंद।